हेलो दोस्तों, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ? ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਤੋਂ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ 'ਚ। सो गाइस, जैसा कि इस वीडियो के थंबनेल पे आप देख के आए हो, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, बात करेंगे एमबीए कहाँ से, बेनेट यूनिवर्सिटी से। जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है, मैं डिफरेंट डिफरेंट एमबीए की रिव्यू करता हूँ डिफरेंट डिफरेंट कॉलेजेस से, जितने भी बड़े बड़े प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है जहाँ से आप एमबीए कर सकते हैं। बहुत अच्छी आपको जहाँ प्लेसमेंट मिल जाएगी, जहाँ आपकी फ़ीस थोड़ी लगभग और ऑलमोस्ट सही होगी। तो आज ऐसी एक यूनिवर्सिटी बेनेट यूनिवर्सिटी के बारे में डिस्कस करेंगे बहुत ज़्यादा डिटेल में कि वहाँ से एमबीए करना कैसा रहेगा। तो कोई भी एमबीए का रिव्यू मिस ना करें, ताकि आप इसलिए चैनल को करके रख लो सब्सक्राइब। सबसे ज़रूरी है चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। यहाँ पे आपको एमबीए के जॉब रिलेटेड, प्लेसमेंट रिलेटेड, एमबीए के कॉलेजेस के रिव्यू रिलेटेड सब कुछ सारी इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा डिटेल में मिलेगी। तो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब कर लो। और आपको फिर बता देता हूँ कि इस, इस वीडियो में हम क्या डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे बेनेट यूनिवर्सिटी है कहाँ पे, बेनेट यूनिवर्सिटी की लोकेशन क्या है, कब बनी थी, फीस स्ट्रक्चर क्या है, टोटल फीस स्ट्रक्चर आपका एमबीए का क्या होगा ना दो साल का, उसके बाद एडमिशन कैसे होगी, एडमिशन का क्राइटेरिया क्या रहेगा, कौन कौन सी स्कॉलरशिप्स अवेलेबल है एमबीए के लिए, प्लेसमेंट का क्या सीन है, प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज़ क्या है, कौन कौन सी कंपनीज आती है प्लेसमेंट के लिए, उसके बाद एवरेज Placement Package क्या है, और जो फाइनल चीज़ हम बात करेंगे वो करेंगे MBA worth from Bennett University है या नहीं, है ना। उसके बाद चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले हम वेबसाइट पे जाएंगे, सर्च करेंगे गूगल के ऊपर बेनेट यूनिवर्सिटी और ऐसी कुछ आपको वेबसाइट देखने को मिल जाएगी। तो जैसे आप इनकी वेबसाइट पे आएंगे तो कुछ ऐसी बहुत लाजवाब दावा आपको देखने को मिलेगा कि 320 प्लस कंपनीज आई, हाईएस्ट पैकेज 1.2 करोड़ का है, जिसमें से कि 20.7 लाख का एमबीए का हाईएस्ट पैकेज है 20 लाख, जिसमें से मतलब हर तीसरे बच्चे में से 10 लाख का पैकेज मिल रहा है। तो यहाँ पे देखने को जो हम देखेंगे वो बीटेक के बच्चों को जो ये 1.7 1.2 करोड़ भी है, ये बीटेक के बच्चों को हाईएस्ट पैकेज है, ये भी शायद ऑफ कैंपस है। लेकिन जो इन कैंपस में को दिख रहा है वो 53 लाख रुपीस का हाईएस्ट पैकेज दिख रहा है जो दिया एडोबी ने। उसके बाद 45 लाख रुपीस का अमेजॉन ने पैकेज दिया, ये भी बीटेक सीएससी है ना, 44 लाख का बीटेक अमेजॉन, ये सारे तो ये बीटेक के बच्चों के सारे हाईएस्ट पैकेज हैं। इनकी आप वीडियोस वगैरह यूट्यूब पे भी जाके दे सकते हैं, इनके साथ इंटरव्यूज़ वगैरह है ना जो सारे आप जाके देख सकते हैं। तो उसी के हिसाब से फिर आगे चलेंगे तो हम यहाँ पे देखेंगे गगन, ये सारे ना मतलब सारे बच्चे बीटेक के हैं जिनको हाईएस्ट पैकेज मिले। लेकिन अगर हम बात करें एमबीए की तो एमबीए का हाईएस्ट पैकेज कितना है, 20 लाख रुपीस का, वो भी हम डिस्कस करेंगे किस किस बच्चे को कैसे कैसे मिला है। तो अगला पॉइंट जो हम डिस्कस करते हैं, सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि बेनेट यूनिवर्सिटी बनी कब है, स्टैब्लिश कब हुई है, है ना। बेनेट यूनिवर्सिटी बनी है आठ अगस्त 2016 को, तो लगभग सिर्फ पाँच से छः साल पुरानी यूनिवर्सिटी है, बहुत ही न्यू यूनिवर्सिटी है ये, है ना। और अगली बात, हम जो कैंपस साइज़ रहेगा इसका 68 एकड़्स का कैंपस साइज है, तो कैंपस साइज़ भी अभी बहुत छोटा है, कैंपस भी बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है एज़ कंपेयर टू जो बड़ी बड़ी प्राइवेट यूनिवर्सिटी है उनके कंपेयर में ये कैंपस साइज़ काफ़ी छोटा है। लेकिन कैंपस साइज़ से कुछ फ़र्क पड़ता नहीं है, क्वालिटी ऑफ है ना इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा है, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर यहाँ पे ना नई नई यूनिवर्सिटी बनी है, इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा आपको देखने का मिला। फीस फीस यहाँ की बहुत ज़्यादा है तो भी इसलिए भी, और बहुत अच्छी लोकेशन पे है, मतलब नोएडा जैसी लोकेशन पे, ग्रेटर नोएडा जैसी लोकेशन पे। तो इसका एड्रेस जो रहेगा वो ये रहेगा कि tech zone two greater Noida Uttar Pradesh इसका एड्रेस है, है ना। कहाँ पे पड़ेगा ये, near sector X U three greater Noida ग्रेटर नोएडा इन उत्तर प्रदेश। तो ग्रेटर नोएडा में यूनिवर्सिटी आपको देखने को मिल जाएगी। नियरेस्ट इसका जो मेट्रो स्टेशन रहेगा वो रहेगा डेल्टा वन मेट्रो स्टेशन। अगर आप कहीं से भी आना, कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है, अगर आप कहीं से भी आना चाहते हैं तो आप बाय एयर आएंगे पहले दिल्ली, है ना, इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली के। अगर आप बाय रेल आ रहे हैं तो किसी भी दिल्ली के रेलवे स्टेशन पर आप अपनी टिकट बुक करा सकते हैं, वहाँ से आप दिल्ली मेट्रो के द्वारा आ सकते हैं ना, यहाँ तक नोएडा तक। पहले आप दिल्ली मेट्रो से आएंगे नोएडा सेक्टर 52, सेक्टर 52 से आप जाएंगे डेल्टा वन, डेल्टा वन से आप कार, कैब या ऑटो बुक करके दो सौ रुपये में पहुँच जाएंगे Bennett University. तो जो डेल्टा वन से Bennett University का डिस्टेंस है वो है लगभग आठ से नौ किलोमीटर, जहाँ पे आप बाय कैब, बाय ऑटो या कैसे भी आप जा सकते हैं। और दिल्ली से अगर आप अपनी कैब करा के आ रहे हैं तो लगभग सेवेंटी किलोमीटर का डिफरेंस है दिल्ली एनसीआर से Bennett University का। तो लोकेशन काफ़ी अच्छी है, कनेक्टिविटी काफ़ी अच्छी है, थोड़ा कॉस्टली आपको पड़ेगा अगर आप कैब वगैरह करके आ रहे हैं तो आपको थोड़ा कॉस्टली पड़ेगा, क्योंकि Bennett University थोड़ा आउटस्कर्ट्स में जाके इतना पास में नहीं है तो, और काफ़ी दूर भी है दिल्ली एनसीआर से, सेवेंटी किलोमीटर का डिफरेंस है। तो अगर हम बात कर लेंगे एमबीए के फीस स्ट्रक्चर की, तो जैसे ही आप यूनिवर्सिटी Bennett University सर्च करेंगे, आपके सामने वेबसाइट है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप ऐसी वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। वेबसाइट के ऊपर प्रोग्राम्स के ऊपर क्लिक करेंगे ना तो आपको पता लग जाएगा कौन कौन से यहाँ पे प्रोग्राम्स ऑफर किए जाते हैं। हम बात करेंगे एमबीए की, master of business administration, MBA के ऊपर क्लिक करेंगे तो एमबीए के ऊपर क्लिक करते हैं हमारे सामने पूरी वेबसाइट खुल जाएगी, जिसमें एमबीए के ऊपर बहुत ज़्यादा डिटेल में चीज़ें लिखी होंगी। तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पता लग जाएगी एमबीए की यहाँ पे स्पेशलाइजेशन कौन कौन सी अवेलेबल है ना। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं मल्टी फोकस एमबीए यहाँ पे अवेलेबल है। अप्लाई करना है तो यहाँ पे अप्लाई नाउ के ऊपर क्लिक करेंगे, ये प्रोसेस भी आपको बाद में बताऊंगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं। तो दो साल का आपका कोर्स रहेगा, स्टार्ट होगा जून या जुलाई में आपका स्टार्ट होता है। उसके बाद टोटल सेवन प्रकार की यहाँ पे स्पेशलाइजेशन गिवन है। यहाँ पे जैसे लिखा भी हो ना, sales and marketing, human resource, business analytics and operation, finance managing, media management, banking and finance, logistic and supply chain management. तो ये सारी यहाँ पे आपको मिलती है स्पेशलाइजेशन एमबीए में। यहाँ पे जैसे नीचे बहुत डिटेल में भी लिखा है कि अगर आप सेल्स एंड मार्केटिंग करते हैं तो उसमें आपको किस चीज़ की नॉलेज मिलेगी, अगर आप ह्यूमन रिसोर्स में एमबीए करते हैं तो आपको किस चीज़ की नॉलेज मिलेगी। तो ये सारी यहाँ पे जितनी भी स्पेशलाइजेशन है उनके बारे में यहाँ पे बहुत डिटेल में लिखा है। उसके बाद यहाँ पे फैकल्टी के बारे में लिखा हुआ आप पढ़ सकते हैं, जितनी भी फैकल्टी है सारी पीएचडी टॉप इंस्टीट्यूशन से आई है। प्रोजेक्ट्स मिलेंगे आपको, कितने प्रोजेक्ट्स मिलेंगे, लाइव प्रोजेक्ट्स है ना, इंडस्ट्री, इंटरनेशनल एक्सपोजर, उसके बाद आउटकम्स क्या निकलेंगे आपके, तो सारे। तो अब अगर अभी यहाँ पे बात कर लेते हैं प्लेसमेंट्स की, प्लेसमेंट के बारे में, तो चलो प्लेसमेंट के बारे में भी थोड़ा सा बात करते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको ओवरव्यू देता हूँ। टू फिफ्टी प्लस कंपनीज आई है एमबीए के रिक्रूटमेंट के लिए, जिसमें इनका हाईएस्ट पैकेज आज तक का एमबीए में गया है वो कितना गया है, ट्वेंटी पॉइंट सेवन लाख का। यहाँ पे आज तक मतलब एक या दो बैच ही पास आउट हुए हैं। टू थाउजेंड ट्वेंटी में इनका शायद फर्स्ट बैच पास आउट हुआ होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ट्वेंटी लाख का हाईएस्ट पैकेज है। एवरेज पैकेज जिसमें से आप कह सकते हैं कि सेवन पॉइंट फाइव लाख का, एट लाख का यहाँ पे मतलब साढ़े सात लाख का, साढ़े सात से आठ लाख का आप कह सकते हैं एवरेज पैकेज है। एवरेज पैकेज भी काफ़ी अच्छा है, रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट आपको काफ़ी अच्छी मिल जाएगी, हंड्रेड परसेंट इंटर्नशिप मिलती है जितने भी बच्चे लगते हैं। अब यहाँ पे कौन कौन बच्चा प्ले प्लेस हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं दो हज़ार बीस में इन्होंने एडमिशन ली थी, दो हज़ार बाईस में सी टी सी ग्यारह लाख का पैकेज लगा है प्रतीक को, उसके बाद भारत को लगा दस लाख का पैकेज, पीहू को लगा दस लाख का पैकेज, नौ लाख का पैकेज लगा आदर्श को, साढ़े नौ लाख का पैकेज लगा आकाश को। तो देख सकते हैं अप्रॉक्सीमेट काफ़ी अच्छे अच्छे पैकेज आपको यहाँ पे देखने को मिल जा रहे हैं, है ना। साढ़े छः लाख तो मिनिमम आपको देखने को मिल ही रहा है, सिक्स पॉइंट सिक्स लाख है ना, five point five four three lakh, तो मतलब अप्रॉक्सीमेट आपको सिक्स लाख के आसपास सारे पैकेज देखने को मिल ही रहे हैं। तो काफ़ी अच्छी यहाँ पे प्लेसमेंट देख सकते हैं। कौन कौन सी कंपनीज आ रही है, के पी एम जी, डिलॉइट, जितने भी बड़े बड़े बैंक होंगे सारे प्लेसमेंट के लिए आ रहे हैं। H D F C bank, S S B I, I C I C bank, Tata consulting, Kotak, H C L, Tata, है ना, तो सारी यहाँ पे आ रही हैं। इंटरनेशनल टाइप्स भी यहाँ पे इनके काफ़ी यूनिवर्सिटीज़ के साथ हैं। फैकल्टी आप देख सकते हैं सारी पीएचडी की फैकल्टी है, फैकल्टी के नाम भी इन्होंने बता रखे हैं, तो सारे पीएचडी के फैकल्टी हैं हाईएस्ट अच्छे खासे। आप इनको लिंक्डइन वगैरह पे भी सर्च कर सकते हैं, फैकल्टी के नाम देख सकते हैं, इन्होंने पहले कहाँ कहाँ पे पढ़ाया है, ये खुद कितने पढ़े लिखे हैं या क्या इन्होंने क्या क्या अचीव किया, तो सारा कुछ आप यहाँ से देख सकते हैं। तो उसकी बात अगली बात हम कर लेते हैं यहाँ पे टोटल फीस स्ट्रक्चर की। फीस स्ट्रक्चर आपका क्या रहेगा, तो ये रहा आपका फीस स्ट्रक्चर। एमबीए का जो फीस स्ट्रक्चर रहेगा, आपकी पहले साल की फीस रहेगी फाइव लाख रुपीज़ आपकी एक साल की फीस है, मतलब टू पॉइंट फाइव लाख रुपीज़, मतलब ढाई लाख रुपए आपकी एक सेमेस्टर की फीस है, और एक साल की फीस कितनी होगी आपकी फाइव लाख रुपीज़। तो आपको फर्स्ट जो आपका फर्स्ट ईयर होगा तब आपको forty five thousand registration fees भी देनी है, थर्टी थाउजेंड रुपीज़ आपको डिपॉजिट भी देना है। तो पहले साल का आप, आपका जो खर्चा होगा हॉस्टल को मिला के अगर आप ट्विन शेयरिंग में लेते हैं तो आपकी one lakh eighty thousand fees रहेगी, अगर आप ट्रिपल शेयरिंग में लेते हैं तो आपकी one lakh fifty thousand rupees रहेगी। तो फर्स्ट ईयर का अगर आप यहाँ पे ट्रिपल शेयरिंग में रहते हैं तो फर्स्ट ईयर की टोटल फीस आपकी कितनी लग जाएगी, seven lakh twenty five thousand आपकी फीस लग जाएगी फर्स्ट ईयर की। सेकंड ईयर में आपकी फाइव लाख यहाँ पे फीस रहेगी, वन लाख यहाँ पे आपकी हॉस्टल फीस रहेगी, टोटल आपकी six lakh fifty thousand rupees. तो दो साल में टोटल आपकी जो एमबीए की फीस लग जाएगी वो thirteen lakh seventy five thousand लग जाएगी। उसके अलावा आपको एक एग्जामिनेशन फीस देनी है ट्वेल्व थाउजेंड पर ईयर, जिसके हिसाब से ट्वेंटी फोर थाउजेंड आप यहाँ पे और ऐड कर देंगे, जिससे आपकी जो यहाँ पे जो फीस है ये हो जाएगी fourteen lakh rupees. Twenty six thousand अगर आप डे स्कॉलर रहेंगे तो आपको स्पोर्ट्स चार्ज देना पड़ेगा, तो आप कह सकते हैं कि fourteen lakh twenty six thousand अगर आप डे स्कॉलर रहेंगे। अगर आप हॉस्टल में रहते हैं तो आपको फोर्टीन लाख रुपीज़ लगेगी टोटल एमबीए की फीस। सब कुछ मिला मिला के दो साल में अगर आप पूरा खर्चा भी कर देंगे तो टोटल आपके यहाँ पे लग रहे हैं फिफ्टीन लाख रुपीज़ एमबीए की फीस लगेगी, जिसमें आपका एवरेज पैकेज रहेगा इलेवन लाख रुपीज़ का। तो कह सकते हैं कि मतलब एवरेज पैकेज है सेवन लाख रुपीज़ का, तो कह सकते हैं रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट सही है यार, मतलब कि जैसे दो साल में ही आपके यहाँ पे पंद्रह लाख रुपए लगेंगे और दो साल में आप पंद्रह लाख रुपए क्लिक करोगे, तो R O I return of investment काफ़ी अच्छी है, है ना। और उसके बाद अगर हम यहाँ पे बात कर लेंगे जैसे कि फीस स्ट्रक्चर था ना, टोटल फीस आपकी भी बता दी, टोटल फीस भी आपकी मैं अप्रॉक्सीमेट फिफ्टीन लाख लग जाएगी। अब अगली बात आती है एडमिशन प्रोसेस की। तो यहाँ पे चलो भैया अब यहाँ पे इतनी ज़्यादा फीस है तो मैं इतनी फीस तो अफोर्ड कर नहीं सकता ना पंद्रह लाख रुपए, लेकिन मुझे बेनेट यूनिवर्सिटी में ही पढ़ना है। तो बेनेट यूनिवर्सिटी में पढ़ने के लिए यहाँ पे जैसे सबसे नीचे जाएंगे ना तो यहाँ पे आपको स्कॉलरशिप्स की ऑप्शन मिल जाएगी। स्कॉलरशिप के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप स्कॉलरशिप वाले सेक्शन में पहुँच जाएंगे। यहाँ पे अभी मैं आपको बताता हूँ बहुत ही अमेजिंग स्कॉलरशिप है। तो आपको अप्रॉक्सीमेट फिफ्टी से सिक्सटी परसेंट तक की स्कॉलरशिप अगर मिल गई, यहाँ पे अगर आपकी एम बी ए छः से सात लाख रुपये में हो रही है और एवरेज पैकेज सात लाख का, हाईएस्ट पैकेज बीस लाख का है, तो आपको काफ़ी अच्छी यहाँ पे एज मिल जाएगा ना। तो जैसे हम यहाँ नीचे जाएंगे स्कॉलरशिप वाले पेज पे पहुंच गए, एमबीए पे क्लिक करेंगे दो साल की, तो आपको यहाँ पे पता लग जाएगा अगर आपके C A T Z A T में एट्टी परसेंटाइल से ज़्यादा है तो आपको डायरेक्ट फिफ्टी परसेंट की स्कॉलरशिप मिल जाएगी। C MAT, M A T, B U M A T, N M A T, इनमें से अगर आपके एट्टी सिक्स परसेंट से ज़्यादा मार्क्स हैं तो आपको फिफ्टी परसेंट की स्कॉलरशिप मिल जाएगी। अगर आपके ग्रेजुएशन में, ग्रेजुएशन में अगर आपके सेवेंटी सिक्स परसेंट से ज़्यादा मार्क्स हैं तो आपको सीधा फिफ्टी परसेंट की स्कॉलरशिप मिल रही है। मतलब एक अच्छा बच्चा जिसने मतलब मिनिमम सेवेंटी सिक्स परसेंट स्कोर किया है अपने ग्रेजुएशन में, तो सीधा वहाँ पे उसको फिफ्टी परसेंट की स्कॉलरशिप मिल रही है। तो यार काफ़ी अच्छा है यहाँ पे, क्योंकि अप्रॉक्सीमेट अगर आप किसी भी बड़ी यूनिवर्सिटी में जाएंगे वहाँ पे आपकी फ़ीस काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, है ना, और यहाँ पे वहाँ पे स्कॉलरशिप लेना भी थोड़ा मुश्किल होता है। लेकिन अगर आपके सिर्फ सेवेंटी सिक्स परसेंट मार्क्स हैं तो यहाँ पे आपको सीधा फिफ्टी परसेंट की स्कॉलरशिप मिल जाएगी। और अगर आपके ग्रेजुएशन में यहाँ पे सिक्सटी सिक्स से सेवेंटी फाइव के बीच में मार्क्स है, है ना, मिनिमम सिक्सटी फाइव परसेंट तो यार सब लोग लेते हैं, तो आपको थर्टी परसेंट की डायरेक्ट स्कॉलरशिप मिल रही है। तो है ना, sibling scholarship, alumni scholarship, single girl child scholarship, defence scholarship, तो यहाँ पे बहुत तरह की स्कॉलरशिप्स भी अवेलेबल है। अगर आप इनमें से भी किसी स्कॉलरशिप में आते हैं, जैसे स्पोर्ट्स स्कॉलरशिप, तो इनमें से भी आप देख सकते हैं कि आपको कितनी स्कॉलरशिप मिलेगी। लेकिन ये स्कॉलरशिप्स बहुत ज़्यादा कम है, सबसे ज़्यादा स्कॉलरशिप आपको इन्हीं में, इन्हीं के बेसिस पे मिलेगी, तो उसकी बेसिस पे आपकी फीस वगैरह भी कम हो सकती है। तो अगर आप सपोज करिए आपकी फिफ्टी परसेंट की स्कॉलरशिप लग गई, आपके जैसे सेवेंटी एट परसेंट मार्क्स हैं, एट्टी परसेंट मार्क्स हैं, तो आपको फिफ्टी परसेंट की स्कॉलरशिप लग जाएगी, तो आपकी अकेडमिक फीस रह जाएगी टू, मतलब two point five lakh per year की सेमेस्टर फीस रह जाएगी आपकी, तो आपका काफ़ी ज़्यादा खर्चा कम हो जाएगा। तो अप्रॉक्सीमेट आप कह सकते हैं टेन लाख रुपीज़ में आपकी पूरी एम बी ए हो जाएगी बेनेट यूनिवर्सिटी से। तो आपको स्कॉलरशिप्स के बारे में बता दिया, एडमिशन क्राइटेरिया के बारे में भी बता दिया, एलिजिबिलिटी यहाँ पे जैसे देखने की आपकी एलिजिबल कब है आप एडमिशन लेने के लिए ना, एलिजिबिलिटी भी बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे हम देख लेते हैं आपकी एलिजिबिलिटी। एलिजिबिलिटी क्या है आपकी, आप पास होने चाहिए ग्रेजुएशन में किसी भी डिसिप्लिन से, मिनिमम आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए और इंग्लिश मीडियम में आपका होना चाहिए। आपकी सिलेक्शन कैसे कैसे होगी, selection will be based on weighted score at C A T, Z A T, N M A T, MAT, इनमें से कोई भी आपका एग्जाम होना दिया होना चाहिए, उसमें आपकी मिनिमम परसेंटेज मार्क्स होने चाहिए। यार प्राइवेट यूनिवर्सिटी आपको एडमिशन बहुत ईजिली मिल जाएगी, बस आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए, एडमिशन आपको बहुत ईजिली मिल जाएगी। और उसके बाद आपका पी आई होगा बहुत ईजिली, जिसमें आपका नाम, नंबर, ये सब मतलब बहुत नॉर्मल से क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, तो आपका एडमिशन हो जाएगा। ये आपका एडमिशन है, बहुत ईजिली आपको हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगी। उसके बाद हम अगली बात कर लेते हैं प्लेसमेंट्स की। प्लेसमेंट का मैंने आपको ऑलरेडी बताया है ना कि यहाँ पे जो प्लेसमेंट है, यहाँ पे ना टू फिफ्टी कंपनीज आई, रिक्रूटर्स आई, ट्वेंटी पॉइंट सेवन एल पी का हाईएस्ट पैकेज है, सेवन एल पी का क्या बोलते हैं एवरेज पैकेज है हंड्रेड परसेंट यहाँ पे। लेकिन फिर भी हम यहाँ प्लेसमेंट के ऊपर क्लिक करेंगे, प्लेसमेंट के ऊपर जाते हैं, यहाँ पे हम प्लेसमेंट ट्वेंटी ट्वेंटी टू के ऊपर क्लिक करेंगे, सारा रिकॉर्ड देख सकते हैं आप यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे इनका जो है, यहाँ पे एवरेज पैकेज ग्यारह लाख का है, वन फोर्टी फोर कंपनीज आई है। ये आपकी बीटेक की बात हो रही है, जैसे बीटेक की बात हो रही है। हम बात करते हैं एमबीए की। एमबीए की वही फोर्टी थ्री कंपनीज आई थी प्लेसमेंट के लिए, फोर्टी थ्री कंपनीज आई थी प्लेसमेंट के लिए, जिसमें से एवरेज पैकेज निकला seven point four one, highest package निकला एटीन, ये है ना। और जो इनकी कंपनीज आ रही है, आदित्य बिरला, अपग्रेड, डिलॉइट, है ना, जोश टॉक्स, ये सारी कंपनी आ रही है यहाँ पे प्लेसमेंट के लिए। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छा आपको यहाँ पे मिल रहा है प्लेसमेंट वगैरह, अच्छी फीस में, कोई दिक्कत नहीं है। तो आप यहाँ पे अप्लाई करने का अगर आप, आप अफोर्ड कर सकते हैं, इससे भी आपको कोई सस्ती ऑप्शन मिल रही है जहाँ पे बेटर प्लेसमेंट, सेम कंपनीज आ रही हैं, सेम प्लेसमेंट मिल रही है, आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन अगर आप ग्रेटर नोएडा, गुड़गांव के आसपास रहते हैं और ये आपके बजट में आ रही है, तो आप बेनेट यूनिवर्सिटी को कंसिडर कर सकते हैं एज एक ऑप्शन यहाँ से एम बी ए करने के लिए।
तो यहाँ पे वही जो मैं आपको लास्ट पॉइंट बताऊंगा, एमबीए वर्थ रहेगा या नहीं, है ना। एमबीए यहाँ पे बिल्कुल वर्थ रहेगा अगर आप यहाँ से करना चाहें, क्योंकि ग्रेटर नोएडा में आपको अच्छे लोगों में उठने बैठने का मिला, मौका मिलेगा। और एक ये नई यूनिवर्सिटी है जहाँ पे स्टूडेंट इंटेक अभी फ़िलहाल बहुत कम है, है ना। फैसिलिटी बहुत अच्छी मिल जाएगी आपको, फीस थोड़ी सी ज़्यादा है, लेकिन यही बात है कि ये पूरा पूरा जोर लगाएंगे आपको ताकि आपकी ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी प्लेसमेंट हो, ताकि इनकी यूनिवर्सिटी बहुत ज़्यादा ग्रो करे। तो कम, कम स्टूडेंट इंटेक होने की वजह से आपके प्लेसमेंट, अच्छी प्लेसमेंट, हायर पैकेज पे प्लेसमेंट होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। कम बच्चे होंगे तो टीचर्स आपके ऊपर ज़्यादा फोकस भी करेंगे, आपको ज़्यादा पढ़ाएंगे भी, आपके ऊपर ज़्यादा मेहनत भी करेंगे, और नई यूनिवर्सिटी तो है ही, तो आपके ऊपर एक्स्ट्रा मेहनत भी की जाएगी। तो ये आपको कुछ फ़ायदे मिल जाएंगे अगर आपके बजट में यूनिवर्सिटी आती है। तो I hope आपको वीडियो से हेल्प मिली हो। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। फिर भी कोई डाउट्स वगैरह नीचे कमेंट्स वगैरह में पूछ सकते हो। मिलते हैं ऐसे अगली किसी वीडियो में, तब तक।